Hello hello friends, welcome back to my channel earning habit. So friends, मैं अपने इस चैनल पे अलग-अलग तरीके लेकर आते रहता हूँ अर्निंग से रिलेटेड, जो कि यूजुअली होता है ऑनलाइन पार्ट टाइम जॉब, जो कि कम्प्लीटली जेन्युइन रहता है। जेन्युइन वेबसाइट्स के जो टास्क टास्क होते हैं मैं वो आपके सामने प्रेजेंट करता हूँ। तो ऐसे ही कंटेंट्स को आप अगर कंज्यूम करना चाहते हो रेगुलर बेसिस पे तो मेक श्योर करो कि चैनल को सब्सक्राइब कर लो और इस वीडियो को लाइक तो कर ही देना, इससे मुझे भी अच्छा लगेगा और यूट्यूब के एल्गोरिदम को भी अच्छा लगेगा। सो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के हम लोग करते हैं स्टार्ट और अपने प्रोजेक्ट पे आ जाते हैं। हमारा जो आज का प्रोजेक्ट है वो Telus International का। अभी मैंने देखो Telus International का वेबसाइट ओपन करके रखा है, सारे डिटेल्स सारे LINKS मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करके रखा है। अगर आपका अकाउंट नहीं है Telus International पे तो जाके वहां से क्रिएट कर लेना। सो, यहाँ पे देखो online data analyst का ये प्रोजेक्ट है। Okay, country India, work style remote, job type freelancing, job type है, डिस्क्रिप्शन एंड रिक्वायरमेंट एक मिनट में पढ़ लेता हूँ फिर आपको समझा देता हूँ। ये जो प्रोजेक्ट है वो online data analyst का है। एक्चुअली में डिजिटल मैप्स के रिलेटेड डेटाज को एनालाइज करना है। प्रोजेक्ट के नाम से ही समझ सकते हैं, data analyst मतलब डेटा को एनालाइज करना है। ये डिजिटल मैप्स में बहुत सारे डेटा कलेक्ट होते हैं गूगल द्वारा, बहुत सारे अलग अलग बिंग, हेयर नाउ, ये सब जो अलग अलग मैप्स है उनके द्वारा, तो उन डेटे को डेटा को हमें एनालाइज करना है। एक्चुअल में काम यही है। तो इसमें रिक्वायरमेंट क्या है, आपकी इंग्लिश प्रोफिशिएंसी होनी चाहिए, आप इंडिया में दो साल कम से कम से रहने चाहिए, ठीक है। Ability to follow guidelines and do research, online search engine, online maps and website information. आपके पास वो स्किल्स होना चाहिए कि आप जाके गूगल में रिसर्च करके कोई इन्फॉर्मेशन फाइंड आउट कर सको अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो। You must familiar with current and current and historical business media sport of India. अगर आप इंडिया में रह रहे हो तो आपको इंडिया का कल्चर, इंडिया में क्या चल रहा है, कौन सा सर्च इंजन, मतलब क्या चल रहा है इंडिया में, ओवरऑल कल्चर, ये सब समझ में आना चाहिए। वो जो कि यूजुअली अगर आप सोशल मीडिया पे या फिर इंटरनेट यूज करते हो तो लोगों को पता ही रहता है, जैसे कौन सा मीम्स चल रहा है, ये सब जनरल इंफॉर्मेशन अबाउट इंटरनेट वो पता रहता है। Open to work across diverse set of task, अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट टास्क में आप काम करने के लिए ओपन होने चाहिए, जैसे कि मैप हो गया, न्यूज हो गया, ऑडियो टास्क हो गया, relevance, applicant fourteen and above ID होना चाहिए, चलो वो तो अलग बात है। Working on this project will require you through the standard recruitment process including an open book assessment. अच्छा, एक ओपन बुक असेसमेंट होगा, जैसा कि सारे किसी भी प्रोजेक्ट में आप अप्लाई करो वो आपको क्वालिफिकेशन क्लियर करना ही होगा। एक्चुअली होता क्या है कि बहुत सारे लोग अप्लाई करते हैं तो उनमें फिल्टर भी करना होता है, और इनको कैसे पता चलेगा कि आप हाँ इस काम करने इस काम के लिए एलिजिबल हो या नहीं, आपके पास रिक्वायर्ड स्किल सेट्स है कि नहीं। उसके लिए ये लोग कुछ क्वेश्चंस पूछते हैं, कुछ क्वालिफिकेशंस क्लियर करने होते हैं, वो रहता ही है यूजुअली।
ओके, देन मैं अप्लाई पे क्लिक करता हूँ, मैं ट्राई करता हूँ अप्लाई करने का, क्योंकि अगर समटाइम्स होता है क्या, अगर सिमिलर टाइप के प्रोजेक्ट्स में अगर आप अप्लाई करके रहते हो Telus में, अगर वो प्रोसेस में रहता है तो ये लोग अलाउ नहीं करते हैं दूसरे सेम टाइप के प्रोजेक्ट में अप्लाई करने का। लेकिन फिर भी मैं ट्राई करता हूँ अप्लाई करने का, ताकि आप लोगों को दिखा सक-, दिखा सकूँ कि कैसे अप्लाई करना होता है किसी भी ऐसे टाइप के प्रोजेक्ट में, क्योंकि बहुत सारे लोगों को इश्यूज आता है। ओके, मैंने यहाँ पे क्लिक कर लिया, यहाँ पे मैं अपना ईमेल वगैरह मेंशन कर देता हूँ, एक मिनट। ओके सो फ्रेंड्स, मैं अप-, अपने इस जॉब एप्लीकेशन पेज पे आ चुका हूँ। सबसे बॉटम में यहाँ पे देख लेते हैं अप्लाई का ऑप्शन है, अप्लाई पे क्लिक कर लेते हैं। इसके बाद इन्होंने मेरा डिटेल्स जो नेम, फ़ोन नंबर, एड्रेस ये सब फेच कर लिया। अभी यहाँ पे सीवी ऐड करना है, मैं एक मिनट ऐड कर देता हूँ, फिर सबमिट करके दिखाता हूँ आपको। इसे ट्राई करता हूँ, सबमिट पे क्लिक करके देखता हूँ क्या होता है। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पे देखो online data analyst India B, thank you for your application, our team will get in touch with you for further evaluation steps. अब आगे क्या होगा मैं बताता हूँ। एक्चुअली में जब ये लोग मेरा एप्लीकेशन देखेंगे, मेरा सीवी देखेंगे, अगर मेरा जो प्रोफाइल है इनके रिक्वायरमेंट से मैच करता है, जिस टाइप के कैंडिडेट्स इन्हें चाहिए होता है, अगर मैं उसमें फिट आता हूँ तो ये लोग मुझे मेल करेंगे कि नेक्स्ट स्टेप क्या होगा। नेक्स्ट स्टेप में होगा क्या, कंप्लीट गाइडलाइन दिया जाएगा इस क्वालिफिकेशन को क्लियर करने का, और उस गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग मैं उस गाइडलाइंस को पढ़ के अगर मैं क्वालिफिकेशन को क्लियर कर लेता हूं तो मुझे लाइव प्रोजेक्ट में इनरोल कर लिया जाएगा। जहां पे आउट तो उन्होंने मेंशन करके नहीं रखा है, लेकिन नेक्स्ट स्टेप में ये लोग पे आउट भी बता देंगे अच्छे से, और डिसेंट ही रहता है, मतलब दो डॉलर, तीन डॉलर, चार डॉलर घंटे का रहता है। सो ऐसा पे आउट रहता है। तो मेक श्योर करो कि आप इस प्रोजेक्ट में जाके अप्लाई करो और फिर मुझे बताओ। अगर आप में से कोई भी से लोग सेलेक्ट हो जाते हैं और काम करते हैं तो प्लीज मुझे कमेंट करके बताना या मुझे मेल करके बताना। देन मिलते हैं नेक्स्ट किसी और प्रोजेक्ट के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।